फ्रेंट्स ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर वाली जो कंपनी है इसने अपने वेबसाइट पे कुछ नए कलर ओप्सन एड़ किये हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएगा ला अलहरा ब्लू ऐसा ऐसा करके पांचे कलर ओप्सन इसने दिया है अलाकि एक स्कूटर अभी लॉंच नहीं हुआ है मार्केट में पर इसकी बुकिंग चालू जरूर हो गई है तो फ्रेंट्स आज इस बारे में हम लोग बात करेंगे आप देख रहे हैं करेंट्पीडिया और वेलकम टू करेंट्पीडिया फ्रेंट्स तो चलिए हम इसकी वेबसाइट को पन कर लेते हैं तो यह वेबसाइट को आज जैसे ही मैंने खोला इसमें देखा मैंने इसने नया कुछ एड़ किया है एक नया वीडियो है जो वीडियो मैंने स्टार्टिंग में प्ले किया है और नीचे में सबसे नीचे आएंगे तो सबसे नीचे में देखे इनका यहां पर कलर कलर ऑफ्सन बहुत सारा मिला है इसमें डिटेलिंग समझ में आती है कैसा स्कूर होने वाला है कैसा लोक लगने वाला है तो चलिए अब इसको आगे देखते है लाजहां वह पिक्चर रिलीज़ करकर के अपने स्कूटर के नया नंखतर रही है पर उसने कभी स्पेसिफिकेशन के बारे नहीं बता है और प्राइज भी इसमें उपन नहीं किया है तो मैं आपको बता दूँगी इस जब भी लॉंच होगी तो इसका प्राइज एक लाग से उपर जाने वाला है एक लाग से कम में स्कूटर नहीं मिलेगा आपको यह याद रख लेना है दूसरा जो है इसमें हब मोटर नहीं रहने वाला है इसमें जो है वो एक टू किलोवाट से उपर का मोटर होगा और वो चैन या बेल्ट के थुरू वो बैक वाले वील से कनेक्ट होगा और जो यह स्कूटर है वो काफी हद तक इंस्पायर होगा एथर के 450 से और दूसरा यह लोग चार्जिंग इस्टेशन पर जो खास ध्यान दे रहे हैं हर जगा यह अपना चार्जिंग इंफ्राइस्ट्रक्ट्टर डेवलोब कर रहे हैं वह बहुत ही अच्छा रहने वाला अगर वह सच्मुच में होता है तो आगे कोई भी ओला स्कूटर से रिलेटेड अपने चैनल पर देता रहता हूं तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फ्रेंड्स